नमस्कार, मैं हूं नरेंद्र सिंह परमार और न्यूज़ अठारह की टीम आज पहुंची है प्रदेश के छतरपुर की विधानसभा पर, जहां पर हम बात करेंगे चाय की चुस्की पे और जानेंगे यहां की जनता का क्या है मिजाज। वैसे तो छतरपुर विधानसभा जो सीट है वो उस यहाँ की जो जनता है उसने राजशाही भी देखी है और प्रजातंत्र भी देखा है। उसके बाद भी जनता का क्या है इस चुनाव में मिजाज, और हम जानना चाहेंगे। हमारे साथ भैया हैं, चाय बना रहे हैं, चाय की चुस्की पर आज न्यूज़ अठारह की टीम आपकी दुकान पे आई है, क्या लगता है इस चुनाव में?
अभी क्या है, अभी शुरू हुआ है चुनाव, आगे आगे देखते जाओ क्या है। वैसे पार्टी तो दोनों अच्छी हैं, वो जिसकी लक साथ देगा वो काम कर जाएगा।
तो देखिए बिल्कुल जिस तरीके से हम जनता का मिजाज जान रहे हैं। एक भाई और हैं हमारे साथ, जी बताएं आपका नाम।
अभी तो संजू नाम हमारा। अभी तो चालू हुआ है चुनाव माहौल, अभी देखते आएंगे जो होगा फिर।
तो देखिए बिल्कुल ये थी हमारे साथ यहाँ पर चाय की दुकान पर जो चाय की चुस्की, जो हमारा खास कार्यक्रम है, चुनावी कार्यक्रम है, यहाँ पर छतरपुर में चल रहा है। और एक हमारे साथ सज्जन है, वो भी चाय की चुस्की से साथ यहाँ पर। मिजाज क्या है छतरपुर विधानसभा का इस बार,
बढ़िया है भाई साहब, बढ़िया। बीजेपी का चल रहा है यहाँ पे दौर। जो कहता है कि नहीं किया बीजेपी ने काम, आप सामने देखें कि अस्पताल कितना बड़ा बना हुआ है और एक काम मेडिकल का भी चल रहा है वहाँ पीछे से, और राम मंदिर का बाईस तारीख को वो भी है, वहाँ पे भी निमंत्रण है चलने के लिए सबको। बीजेपी का अच्छा है काम यहाँ पे, शिवराज सरकार बनेगी यहाँ पर जी।
क्या लगता है? जैसे भारतीय जनता पार्टी ने ललिता यादव को प्रत्याशी बनाया है और congress ने आलोक चतुर्वेदी को, कौन प्रत्याशी है? पार्टी देखकर वोट जाएगा कि उनको जो प्रत्याशी है प्रत्याशी को देख के वोट जाएगा इस बार?
भाई क्या है कि इस टाइम इतना अच्छा माहौल है कि भाजपा का और विशेष तौर से श्रीमती ललिता यादव का कि एक सौ चालीस परसेंट तीन तारीख में गदरा डाल देंगे हम मम्मी के ऊपर और वो विधायक बन जाएंगी। कोई शक नहीं है, ना कोई दिल में शक है ना बाहर शक है।
तो देखिए बिल्कुल कहीं ना कहीं प्रत्याशियों का असर साफ तौर पर दिख रहा है। स्थानीय मुद्दे जो हैं उन पर चर्चा करेंगे, यहाँ की मूलभूत समस्या क्या है, किस तरीके की आप लोगों को समस्या रहती है।
हमें तो भाई साहब कुछ समस्या कुछ नहीं है हमारी हल भाई, न आधार कार्ड या न वोटर कार्ड या न राशन कार्ड या कुछ नहीं है। हम हम बताएँ तो हम तो यहाँ से फिर रहे साहब।
देखिए बिल्कुल हमारे साथ जनता है, उनका कहना है कि उनकी समस्याएं जो हैं वो जस की तस बनी हुई हैं। लेकिन इसी बीच एक युवा है हमारे साथ, उनसे जानना चाहेंगे, वो चाय की चुस्की के साथ यहाँ पर शामिल हुए हैं।
क्या है, भारतीय जनता पार्टी ने इतना अच्छा काम किया है। आज आप देखिए कि टोटल गुंडा राज ख़त्म हो चुका है। और उन और विकास की विकास पे अपन बात करें तो देखिए अस्पताल बना हुआ है और रिंग रोड में फोर लाइन बनी हुई है, मेडिकल कॉलेज का काम चालू है, ठीक है। और और भारतीय जनता पार्टी क्या है, भारतीय जनता पार्टी के जो कार्य हैं वो लाडली लक्ष्मी योजना है, महिलाओं को मिल रहे हैं और हर प्रकार से आप देखिए हर जगह समझ में आ रहा है इस चीज़ का कि भारतीय जनता पार्टी छतरपुर से जीत रही है और प्रत्याशी के रूप में ललिता यादव जी है, प्रत्याशी देख के मत हो रहे हैं, तो भारतीय जनता पार्टी यहाँ से जीत रही है।
तो देखिए बिल्कुल यहाँ पर चुनावी जो मूड है बिल्कुल एकदम यहाँ पर सभी लोग चुनावी मूड में नजर आ रहे हैं। एक और सज्जन हमारे साथ हैं, क्या लगता है इस बार विधानसभा चुनाव में क्या मुद्दे हैं आपके, क्या यहाँ पर विकास कार्य कितना हुआ है और कितना होना चाहिए था,
अब हमारी तो सर यही राय है कि अपन कमल पे देंगे वोट।
कितना विकास किया है और क्या होना चाहिए, विकास को लेकर कुछ आपके दिमाग में है?
अब जो कुछ सब लोग करेंगे वो अपना करेंगे।
तो देखिए बिल्कुल बुंदेलखंड में जिस तरह से यहाँ की जनता ने राजशाही भी देखी है और अब प्रजातंत्र भी देख रही है और जनता जो है बिल्कुल इस विधानसभा चुनाव को लेकर अपनी तैयार है। सत्रह तारीख आने सत्रह नवंबर आने का इंतजार कर रहे हैं कि कब सत्रह नवंबर आए और वो अपना वोट करेंगे। और क्या है यहाँ के मुद्दे, क्या समस्याएं हैं और विकास हुआ है कि नहीं हुआ है, बताइए।
देखिए, जब से भाजपा का शासन आया है विकास बहुत हुआ है। हमने देखा कि जब हम ए, हम पिरपा गांव के हैं और जब पिरपा से छतरपुर आते थे तो कम से कम एक डेढ़ घंटे लगता था। आज हम दस मिनट में यहाँ आ जाते हैं। तो ये विकास ही तो है। अच्छी रोड है, अच्छा हॉस्पिटल है, अच्छी मान लो स्वास्थ्य सुविधा है, अच्छी शिक्षा है। और सबसे अच्छी बात है कि आज महिलाएं बहुत खुश हैं, उनको साढ़े बारह सौ रुपये मिल रहा है माह में, तो वो बहुत खुश हैं। और माननीय ललिता जी बहुत सरल स्वभाव की हैं और बहुत अच्छे स्वभाव में, इसलिए जो है हम लोग तो भाजपा को ही वोट करेंगे।
तो देखिए कहीं ना कहीं प्रत्याशी का बड़ा असर यहाँ पर छतरपुर की इस विधानसभा में देखने को मिल रहा है, लेकिन स्थानीय समस्या भी हैं यहाँ पर और भी विकास होना चाहिए था, उसको लेकर जनता किस तरह से मुखर है। हमारे साथ एक वरिष्ठ हैं, आपसे जानना चाहेंगे और कितना विकास जिले में होना चाहिए था छतरपुर विधानसभा में और क्या मांग है आपकी?
मांग तो बहुत बढ़िया है, भाजपा को काम बहुत अच्छा रहो, लेकिन एक वजह करी भाजपा ने बहुत बड़ी गलती कि जो अधिकारी इतने ज़्यादा बर्बाद कर डाले कि जगन जगन दुकानें रखवा दी भाजपा ने। तो सबसे बड़ी कमी जितनी क्षति पहुँचे तो इस बात पे पहुँचे, केवल अधिकारी बरक बिल्कुल दुकानें धरवा दी सीधी सीधी, कहीं भी चले जाओ, कोई भी अधिकारी लो चले जाओ, बगैर पैसा को कोनो काम नहीं हो रहा हो। और तानाशाही भी है ऊपर से, अधिकारी बरक केवल बहुत ही ज़्यादा गड़बड़ हो गए।
तो देखिए बिल्कुल जिस तरह से जो भाजपा की सरकार ने काम किया है उसको देखकर स्थानीय लोग खुश तो नजर आ रहे हैं, लेकिन यह भी कहना है कि जो अधिकारी हैं उन पर लगाम भाजपा सरकार ने नहीं लगाई है और उनकी तानाशाही से कहीं ना कहीं मतदाता प्रभावित रहा है। हमारे साथ युवा हैं, आप क्या चाहते हैं एजुकेशन के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में क्या होना चाहिए?
आज शिक्षा के क्षेत्र में कॉलेज देखिए आप, स्कूल देखिए, भाजपा सरकार सब बच्चे पढ़ भी रहे हैं, फ्री पढ़ रहे हैं, लाभ भी उठा रहे हैं। और आप हॉस्पिटल भी देखिए, सड़क अड़क देखिए, आज मतलब भारतीय जनता पार्टी ने किया है और हंड्रेड परसेंट bjp सरकार आएगी। और हमारा ये भी है कि अभी जो राम मंदिर अभी उद्घाटन होना है तो हमें मध्य प्रदेश में एक सौ इक्यावन सीटें चाहिए, क्योंकि एक सौ इक्यावन नेंग भी वहाँ चढ़ाना है।
हमारे साथ और भी किसान हैं, गांव से आते हैं, किस तरह की सरकार की योजनाएं आप तक पहुंची हैं कि नहीं पहुंची हैं?
देखो श्रीमान जी, जो भाजपा ने काम करा अच्छा बढ़िया करा और अच्छा लगा भी सबको। रोटी दरवाई सबको पैसा दिए, खाने के मरने के सबको पैसे दिए, अच्छा काम करा नरेंद्र मोदी, ऐसी बात नहीं है। मगर ये है कि जो कुटी नहीं विकलांग को कोई कुटी नहीं दिए, ने पैसा दिए, ये सरपंच ने खाए ये पैसा। और ज़्यादा जैसी जनता करे आपको वैसे हम करेंगे।
तो देखिए बिल्कुल जो ग्रामीण क्षेत्र से लोग आए हैं उनका साफ तौर पे कहना है कि जो सरकार की योजना है वो अच्छी है, लेकिन जो भ्रष्टाचार है वो चरम पे रहा है, तो भ्रष्टाचार की बात भी अब निकल के सामने आ रही है। हमारे साथ और भी युवा हैं, आप बताइए किस तरह से सरकार की योजनाओं से प्रभावित हैं और विकास को लेकर कि, किस तरह से मुखर हैं आप विधानसभा में?
bjp सरकार जब से आई है, जब से जनता के विकास और क्षेत्र के विकास के लिए इतना प्रयास किया कि जो सराहनीय है।
तो देखिए बिल्कुल न्यूज़ एटीन की जो चाय की चुस्की की जो खास पेशकश है वो छतरपुर की विधानसभा में यहाँ पर चल रही है। और हमारे साथ और भी लोग हैं, आप बताएं कि विधानसभा में कौन से मुद्दे हैं जिनको लेकर यहाँ पर आप लोग वोट करेंगे?
हम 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 मुद्दे को लेके तो खुश हैं और हर चीज़ सही है, मगर एक मीडिया के माध्यम से एक बात अमित शाह और नड्डा श्री मुख्यमंत्री के पास ये कहना चाहते हैं हम इस माध्यम से, अपने मीडिया के माध्यम से, कि जो बिहार में जनगणना हुई है ओ बी सी की, वो एमपी में कराने की ज़रूरत नहीं है। आज हमारी श्रीमती ललिता यादव को मुख्यमंत्री बना दिया जाए तो कोई ज़रूरत ही नहीं है उसकी, काहे की जनगणना की कोई ज़रूरत नहीं है। ये हाईकमान को देखना चाहिए।
एक बार मौका मिला था, यहाँ से उमा भारती मुख्यमंत्री बनी थी, तब क्या विकास हुआ था कि नहीं?
हाँ, विकास जब भी हुआ था और आज भी विकास, आज तो बहुत विकास है भाई। आज मुस्लिम जो इतने गरीब हैं और हिंदू वर्ग भी इतना गरीब है कि उसने कभी छत नहीं देखी, उसने छत पे पंखा टांग दिया, आवास मिला है। वो लाडली बहना चाय बिक रही है।
तो दे, देखिए बिल्कुल हमारे साथ स्थानीय लोग लगातार बने हुए हैं। उनका साफ तौर पे ये कहना है कि सरकार की जो योजना है वो अच्छी है, लेकिन जो स्थानीय मुद्दे हैं उनको लेकर वह अभी भी पशु पेंच में है। और हमारे साथ और भी युवा हैं, जी बताएं क्या मुद्दा इस बार है विधानसभा वोट जब करेंगे आप तो क्या मुद्दा लेके चल रहे हैं?
बा क्या है बा मुद्दा तो ठीक है, भारतीय जनता पार्टी विकास करने वाली पार्टी है। मुद्दा हम लोग ये लेके चल रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने और युवाओं को रोजगार मिले।
युवाओं को रोजगार मिले। और काफ़ी समय से आप देखते आ रहे हैं एक चीज़ कि मुद्दा ये बनाना चाहते, लोग कहना चाहते हैं अपने माध्यम से कि भारतीय जनता पार्टी ने जो अपने निजी यहाँ के अभी congress के विधायक हैं, अगर यहाँ से अगर भाजपा से ललिता यादव को टिकट दी गई होती तो आज वो विधायक होती। तो लोग जो बता रहे थे, चाचा लोग बता रहे थे कि यहाँ के अधिकारी लोगों से परेशान हैं, घूसखोरी चल रही, तो उन्हें ये ना देखना पड़ता। आज ये देखना पड़ रहा है इसीलिए क्योंकि congress से यहाँ विधायक है वो, अगर ललिता यादव को टिकट मिली होती। अब इस बार देखिए आप, हम लोग ललिता यादव को जिताने वाले हैं और जैसे ही वो जीतते हैं तो सबके जो भी कार्य छूटे हुए हैं, बचे हुए कार्य हैं, वो पूरे होंगे।
तो देखिए बिल्कुल युवा भी साफ तौर पे कह रहे हैं, जैसा कि न्यूज़ एटीन की जो chunavi chuski की जो यहाँ पर बात चल रही है, चर्चा चल रही है, हमारे साथ जो चाय की दुकान है उनसे जानना चाहेंगे कि क्या जनता स्थानीय मुद्दों को लेकर मुखर है, आपका कोई मुद्दा या कोई मांग है क्या?
अभी तक तो हमारे पास ऐसा कुछ नहीं है जी।
वोट जो करेंगे वो क्या सोचकर?
वो जनता ही करेंगे जो करेंगे, जनता के जो समझ में आएगा वो ही कर सकते हैं। अभी अभी तो चल रहा है, स्टार्टिंग है अभी तो।
तो देखिए बिल्कुल हमारे जो भाई हैं चाय वाले, उनका साफ तौर पे कहना है कि विधानसभा चुनाव की छतरपुर विधानसभा में अभी एक तरह से शुरुआत ही हुई है और लगातार जैसे ही समय बीतता जाएगा दिन पे दिन यहाँ पर मुद्दे सामने आते आएंगे। आप और बताएंगे गांव में किस तरह का माहौल रहता है?
गांव में भाई साहब कछु कुटी बनी, कोई कोई नहीं बनी, कोई हाथ खा फिर रहा हो और कोई कोई गरीब आदमी को कोई दे नहीं रहा है। सब बड़े बड़े काम बन रहा साहब, और काम अच्छा करा है, काम बढ़िया करा है और अच्छी इनकी लहर है। अब जो सब जनता करे वैसा पर कर सकते हैं।
दादा आप कहाँ से हैं, क्या लगता है सरकार के कामकाज से खुश हैं कि नहीं है?
हम नगर पालिका से सब खुश हैं सब, <laughs> क्या कहते हैं। हाँ,
और जो congress की सरकार आई थी पंद्रह महीने के लिए, उसके कामकाज को खुश थे?
उस पर खुश रहते ही सर, अच्छे थे।
क्या मुद्दा है इस बार, क्या सोच के वोट करेंगे?
अब तो congress है, congress है हमारे।
तो देखिए हमारे साथ ये थे बुजुर्ग जो कह रहे हैं कि दोनों सरकार ने अच्छा काम किया है, लेकिन इस बीच में हमारे साथ एक और सज्जन है, क्या चाहते हैं आप इस विधानसभा चुनाव में क्षेत्र के लिए?
सब अच्छा है। हम कल्लू कुशवाहा सटाई के हैं।
हम्म
हैं bjp ने जो काम किया अच्छा किया है।
हम्म चाय पियो।
जी आपके भी।
तो देखिए बिल्कुल कहीं ना कहीं जो न्यूज़ एटीन की chunavi chuski का जो खास कार्यक्रम है वो छतरपुर के जिले की छतरपुर विधानसभा के छतसाल चौराहे पर यहाँ पर लगा हुआ है और उसमें साफ तौर पे बातें निकल के सामने आई हैं कि लोग जो हैं विकास को लेकर वोट करेंगे, लेकिन उन्होंने साथ में यह भी कहा है कि जो भाजपा सरकार है उसके समय में भ्रष्टाचार चरम पर रहा है, कहीं ना कहीं उस पर लगाम लगनी चाहिए थी। Narendra Singh Parmar, news eighteen, Chhatarpur.